कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, ब्लैक रॉक के सीईओ लैरी फिंक, आपके सामने जो तस्वीर दिख रहा है ब्लैक रॉक के सीईओ है और ये वही ब्लैक रॉक जो दुनिया का दिग्गज एसेट मैनेजमेंट करता कंपनी, ये वही ब्लैक रॉक है जिसने Bitcoin के लिए स्पॉट Bitcoin ईटीएफ को फाइलिंग करके अप्रूवल भी करवा दिया। ये जो सीईओ है, कुछ टाइम पहले मतलब छः सात महीने पहले की बात है, Bitcoin को कहते हैं,
The role of crypto is it's digitizing gold in many ways.
Bitcoin को कहते हैं डिजिटल गोल्ड, मतलब कि गोल्ड का दर्जा यही सीईओ ने दिया। आज के दिन हम बात करेंगे तो जो आपके सामने तस्वीर दिख रहा है ये है MicroStrategy कंपनी के फाउंडर जो लगातार Bitcoin को खरीद रही हैं। तो फिलहाल इतना तो समझ में आ रहा है कि मार्केट के अंदर अभी दो बड़े ऐसे प्लेयर हैं लगातार Bitcoin को खरीद रहे हैं और बड़ा फोमो कर रहे हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं ये भी कहेंगे कि दोनों बंदे के पास उतने सारे Bitcoin हैं कि वो किसी भी तरीके से Bitcoin को मैनिपुलेट कर सकते हैं। अगर ये चाहते हैं दोनों तो Bitcoin को पंप भी करवा सकते हैं। अगर ये चाहे ना कि Bitcoin बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार डॉलर तक डंप करवाना है एक ही दिनों के अंदर, तो ये दोनों मिलकर कर सकते हैं। इतना पावर आ चुका है इस दोनों के अंदर। तो आज के दिन माइकल सेलर जो आपके सामने तस्वीर दिख रहा है, ये भी बोलते हैं Bitcoin के लिए
Just with Bitcoin, it's Bitcoin is, is certainly at least digital gold. It's gonna eat gold. It's got all of the great attributes of gold, and it's got none of the defects of gold.
Bitcoin is digital gold, मतलब दोनों के बयान सेम है और दोनों बड़ी वेल हैं और एक दूसरे कंपटीशन कर रहे हैं ऐसा भी लग रहा है, क्योंकि जैसे ब्लैक रॉक आगे निकला Bitcoin की होल्डिंग के अंदर, कल के वीडियो के अंदर हमने देखा था कि तीन हज़ार Bitcoin ज़्यादा थे ब्लैक रॉक के पास कंपेयर टू MicroStrategy. ये रहा तस्वीर, मैंने खुद कवर किया था कि जो ब्लैक रॉक है currently one lakh ninety six thousand eighty nine Bitcoin का आंकड़ा हमारे सामने आया और माइक्रो जो स्ट्रेटजी है उसे पीछे छोड़ दिया, मतलब कि MicroStrategy के पास one lakh ninety three thousand. तो MicroStrategy ने आज के दिन क्या किया, MicroStrategy ने आज के दिन एडिशनल बारह हज़ार Bitcoin खरीदा, मतलब कि उसका वर्थ अभी के टाइम पे जो Bitcoin seventy one, seventy two thousand dollar के आसपास ट्रेड कर रहा है, उसने बताया कि एवरेज इसने खरीदा है sixty eight thousand four hundred and seventy seven पर B T C. Eight hundred and twenty one point seven million dollar का वर्थ होता है और अब MicroStrategy के पास दो लाख पाँच हज़ार Bitcoin हो चुके हैं।
दो दिन पहले हम देखे थे कि ब्लैक रॉक आगे निकल गया, MicroStrategy को पीछे छोड़ दिया, तो माइकल सेलर ने अगेन बारह हज़ार जितने Bitcoin खरीदे हैं। अब ये दोनों आमने सामने खरीद रहे हैं, ये लालच भी दिखा रहे हैं, भी मैं कहना चाहता हूँ। यही दोनों मिलकर डंप भी कराएंगे, बट हमें बताएंगे नहीं। ये कंफर्म है, कब तक फोमो करेंगे उसका पता नहीं है, बट आगे डंप भी जल्दी से ये दोनों की वजह से ही होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा Bitcoin ये दोनों के पास है। और भी वेल है, बट जितना ये दोनों खरीद रहे, माइकल सेलर और साथ ही साथ बात करेंगे ब्लैक रॉक की बात करेंगे, लैरी फिंक बार बार बयान दे रहे हैं, माइकल सेलर भी बार बार बयान दे रहे हैं। अच्छी चीज़ है कि दोनों खरीद रहे हैं, मार्केट को ऊपर लेके जा रहे हैं, बट यहाँ पे दोनों कभी भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा हिस्सा इसके पास है, ज़्यादा हिस्सा है तो जितना चाहे उतना मैनिपुलेट वो कर सकते हैं और जब चाहे तब कर सकते हैं। और अभी हम चार्ट के अंदर देखेंगे Bitcoin का प्राइस चल रहा है seventy one thousand seven hundred dollar. आज के दिन हम प्रीवियस बुल मार्केट की बात करेंगे, सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर का जो हाई टूटना था, आज ही के दिन ऊपर एक कैंडल हमें देखने को मिल रहा है। अब ये कुछ टाइम यहाँ पे लगाएगा कि क्लियर कट ब्रेकआउट है या नहीं है, कुछ यहाँ पे हम वेट करेंगे, जो कि मॉर्निंग में इसका हम एनालिसिस कर चुके हैं, और क्या होगा क्या नहीं होगा वो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि किसी से आ, कहने से मार्केट ऊपर या तो नीचे नहीं जाती है, सब कुछ वेल के हाथ में रहता है। और कुछ सी वेल हैं, मतलब वेल की क्वांटिटी कम है और उसके पास Crypto ज़्यादा है, तो उसी के हाथ में रहेगा और मैनिपुलेट भी रहेगा। और ख़ासकर मैं बता दूं, अमेरिका के हाथ में Bitcoin का प्राइस ऊपर नीचे करना वो अमेरिकन बड़े बड़े लोगों के पास ही है, क्योंकि आप देख रहे होंगे जब भी बड़ा मूवमेंट आएगा, रात का टाइम होगा इंडियन टाइम, तब अ, अमेरिका के अंदर दिन का टाइम होता है। अब ये फोमो बढ़ा के ऊपर ले जा रहे हैं और यही लोग मार्केट को गिराएंगे, तो आपके हिसाब से टाइम पे प्रॉफिट बुक कर लेना। और मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़रूरी है। हर एक वीडियो के अंदर बताता हूँ मैं, अभी परचेजिंग के बारे में ज़्यादा फोकस नहीं करता, क्योंकि जब बाइंग करना था वो टाइम कुछ और था और आगे कुछ खौफ वगैरह दिखेगा, मार्केट करेक्शन लेगा ही लेगा, टाइम लगेगा, वहाँ पे अगेन हम खरीदने के बारे में सोचेंगे पार्ट वाइज। तो पार्ट में प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं, एक साथ नहीं, धीरे धीरे करके। पहले एटलीस्ट अभी का टाइम इतना है कि आप कितने भी परसेंट प्रॉफिट के अंदर हो, लगाया हुआ पैसा एटलीस्ट यहाँ से निकलना चाहिए। बाकी आप क्या कहते हो कमेंट में बताना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।